आज कुमर्क भीयोगी थर्ड मेमोरियल लिक्चर है, इसके संधर्म में आप सब को मुबारक और मुझे आपने ये समान भी दिया, उसके लिए भी ट्रस्ट का मैं बहुत अभारी हूँ, इससे मुझे और भी उर्जा मिलेगी, 96 साल की उमर में मैं कोशिश कर रहा हूँ कि डोगरा हिस्ट्री बाहर निकले, वही काम जो कुमर्क भीयोगी ट्रस्ट कर रहा है कई सालों से, और बहुत अच्छा काम कर रहा है, दिल्ली में, जम्मू में, बाहर भी जाकर के, तो बहु जोगरा हिस्ट्री के उपर ट्रस्ट ने बहुत जोड दिया है, कर्चर के उपर भी है, और हिस्ट्री के उपर भी है, और मैं आपको मलूम है के फौजी हूँ महरजा, गुराब सिंग की फौज का हूँ, महरजा हरी सिंग्न ने मुझे कमिशन दिया था, 10 स्टंबर, 1907 को, और तब से मैं रियास्त से और फौजियों से जुड़ा हूँ, और दिल्ली में भी मुझे प्रेजिजन्ट के मिल्टरी सेक्री रहने का भी अफसर मिला, तो वहां भी जो कुछ मैंने देखा हो सका, जो लगा कि डोगरा हिस्ट्री के बारे मैं बहुत कम जानते हैं बलकि बिलकुल ही नहीं जानते हैं, जैसे हमेशा देखते हैं भारत वरष में, शिवा जी, महारा परचाप, और हमारे रंजीत सिंग जी, हम कताबों मैं पढ़ते रहे हैं, जानते हैं, बहुत भादर हूए, बड़े काबल हूए, अपने मुल्क के लि उनने बहुत काम किया लेकिन किसी वज़ा से मैंने देखा डोगना रियास्त जो हमने बनाई गुलाब सिंग ने जन्रल जुरबर सिंग जिनको दुनिया का बहुत नबर वन जन्रल मानते हैं उन्होंने हिंदुस्तान में सबसे बड़ी रियास्त जमू किश्मीर लदाख, गिलगित, बल्तिस्तान, टिबिठा ये नाम था हमारी रियास्त का और 84,000, मेल, स्कूर माइल, नम्बर वन, 555 रियास्तों में सबसे बड़ी रियास्त और सिर्फ सबसे बड़ी ही नहीं हमालिया के पार जाकर कि लदाख को फटा करके, गिल्गित बलतस्तान बाईस ही रियास्ते हैं लदाक की और बाईस ही रियास्ते गिल्गित बलतस्तान की चुर्टाली रियास्ते अपना हैं तिबत पर हब्ला किया तिबत साथ मला दिया बहुत हिस्था बदकिसमती से जनल्जरवर सेंग की पीछे से एक भूली लगने से मृ तो आज तिबित भी हमारे पास होती है। यह ढूगरा का काम है। यह ढूगरा ही है। जोगरा गुराम शिंग जोड़ा परसी। और यह अखीर में उन्होंने 101 साल राज किया। उस इरिज्मिट जिसने 40,000 फिशादत दे दी। उन्हें सो उन्हेंजा तक जो सन्तालिर्टालि में हमारे पर पाक्स्तान से अग्रेजों ने हमला कर आया। उसमें भी हमने बचा ली। और पूरी रियास्त भारत वर्ष के साथ 6 अक्तूबर को मिला दी। तो ये ड्रोग्रा की कहानी है लेकन हमारी अपनी किताबों में नहीं है। हमारे जमू किश्मीर रियासत में मैंने कही नहीं देखा के दाबों में। करिकुलम में बिलकुल नहीं है। अब यूटी बन गई है और यूटी में भी कुछ नहीं अभी तक हुआ। तो ये बड़ी खुशी है कि ये मेमॉरियल ट्रस्ट जो कुमर्भी योगी दूसरे भी संस्था बहुत कोशिश कर रहे हैं लेकन अभी तक तामियाबी नहीं हुई। तो मैं आज इस दिन शुब दिन पर ये दरूर कहना चाओगा। मैं आपको बताओगा एक फौजी होने के नाते कि क्या बहादरिय की है इनोंने और किस तरह से इस रियासत को बचाया है। फिर भी हमारा नाम यहां होना चाहिए वहां नहीं है। और कहीं किसी ने शायद वज़ा यह है कि दोगरा हुमारे लोग पढ़ते ही कम हैं। अपनी हिस्ट्री फिर लिखते भी कम हैं। तो अगर पढ़े नहीं हम तो जो किसी ने लिखा है वह सही लिखा है, घरत लिखा है, पूरा लिखा है, काम लिखा है। वो हमें पता नहीं रहता, इसलिए आज के देने सुब देन पर मैं ये अपील भी करना चाहूँगा कि डोगरा को अपनी हिस्टरी जाननी चाहिए और पढ़ना चाहिए, कताबें पढ़नी चाहिए और ये भी देखना चाहिए कि हमारी हिस्टरी ठीक लिखी गई है, अगर कह कि नहीं लिखी गई तो उसको ठीक करके दुवारा ठीक भी करवाना चाहिए, ये भी एक बड़ी आज के दिन संकल्प करने की दरूरत है, लेने की दरूरत है, दोगरा एक ऐसी कौम है जो जम्मू, पिश्मीर में, जम्मू के पूरे सुबे में, पंजाब की जो, हिल स्टेट थी वहाँ, और हमारे जम्मू जो पाकस्तान है, इसकी आलाके में, मिलते आलाके, जो शाल पूरता, उदर जेलम, गजरात, इदर शकर गड़ता, ये सब जोगरा लोग थे, फॉज में जैजा बढ़ती होते थे, और हमारी रियास्त में काफी फॉज थी, आठ स साथ, साथ, आज़, सबसे जैजा फॉज तो हमारी जेहिं के रियास्त की थी, जिसने बहुत बहुत बहादी, लड़ाई हैं, लड़ी हैं, सारी, World War I, World War II, लेकर बहुत बड़ी कंट्रिपुशन हमारी अपनी रियास्त के बनाने में और 101 सार उसको संभालने में लगे हैं, बहुत कुर्वानियें दी हैं, अब दादा लगाओ कि कितनी सर्दी होती है, सिया जिन के आप सुनते रहते हैं, करगल की लड़ाई आपने देखी है, आपको टेलिवीजिन पर देखा है, कितनी सर्दी थी तो सब लाकों में डूगरा फौज ने, महरजा गुलाब सिंग और पर जर्वरसी के नीचे वहां लड़ाईयें करके, सकर्दू, गिलगेट, बल्किस्तान ये सब हमने जीते और रियासत बनाई और फिर बहुत नुक्सान हुआ हमारा आप, तो आखरी लड़ाई में जब पाकिस्तान ने, इंग्रेजों ने, पाकिस्तान से मजबूर करके उनको कि जिम्मु किश्मीर पर हबला करो, क्यों? क्योंकि अंग्रेज चाहते थे कि अगली लड़ाई जो होगी वो शायद इंडिया में होगी, तिसरी जंग, थर्ड वर्ल्ड वार, और वो होगी गिलगेट, बल्किस्तान में शायद वसलाके में, तो उसके लिए उन्होंने उनीसों कत्ती में ही शुरू कर दिया था, जब मारा हाईरी सिंग जी ने राउंट टेबल कांफरेंस में बोल देया कि हम जाते हैं, जैसे अंग्रेज लोग आप अजाद हैं, तो हम भी आपकी तरह ही अजाद रहना चाहते हैं, आप कांफरेडरेशन बना और उनीसों कत्ती में बहुत बड़ी साजिश करके शुरू कर दी, पूरी कश्मीर में, अब वहां पुछे वह भी उन्होंने पुलीस के उपर हमला करवा दियां और उन लोगों को, उन्हों नुक्सान भी हुआ, उनके 22-23-20 आदमी, उनको मार्टियर डिकलियर कर दिया, चुट्टी दे दी, 13 जुलाई की चुट्टी हो गई, डोगरों के ख़लाओ, ये थावत करने को, कि डोगरों लोग बड़े जालम थे, बिल्कुल गलत बात, और उसकी बया से, कई साल, और बाद भी कश्मीर में हालात खराब रहते रहे, पर और अंग्रेजों ने कराया थ इसलिए कराया था, कि वो चाहते थे, गिल्गित हमसे ले लें, लीज़ पर लेना चाहते थे, और वो उस वकद नहीं हम देते, मारे हरी सिंग नहीं देना चाहते थे, तो ओन ये तुरॉई डिस्रॉबिंस हुईं, और उसके बाद लीज़ ले लीज़ लें, सट साल के दिल्गित बक्तिस्तान का अरिया बहुत ही स्ट्राटिजिक अरिया है, बहुत इंपॉर्टेंट है, वो रस्या से मिलता है, वैसे भी जम्मुकिश्मी रियास्त जो हमने बनाई थी, आप देखो, रस्या, चाइना, तिबित, अफ़गनिस्तान, चाहर तो ये रियास्त, न ये रियास्त जोगरा की गाट्रिबूशन है, इतनी, जब दस स्टेटिक स्टेट है, इसलिए चाइना भी आकर वहां हमारा एक्साइटिन अरिया पकल लिया हुआ है, और कुछ है रहा है, गल्गित का भी रूने पकल लिया, ये अंग्रेजों ने बदमाशी करवाई हमसे, सारा सिल्क रूट लेना था, इस वास्ते हमें काफी परिशानिया होने के बाफ्योद भी, संतारी में भी जब उनने हम पर हमला करवा दिया, तो उसमें इंडियरामी को हम चाहते से आए, लेकन मौट बैटनूपूर बैठा था, वो नहीं चाहता था, कि इंडियरामी जाए पाक्सतान से मिल जाए। वाया भी था, मारजर हरी सिंग को बोला कि आप पाक्सतान में जायन हो जाओ, अगर करोगे तो इंडियन लीडर्शिप बुरा नहीं मासूस करेगे। लेकिन मारजर हरी सिंग को मनूम था, कि उनकी जो रियाया है, पाटी पर सेंट, हिंदू, बॉद, जैन ये पाक्स्तान में कभी खुश नहीं रहेंगे और 10% शीया वो भी खुश नहीं रहेंगे और जो 60% रहेंगे मसलम सुनी वो अगर पाक्स्तान में जाएंगे शायद वो भी रफ्यूजी बनके रह जाएंगे जैसे आज तक उनको भी महाजरी बोलते हैं जो हमार यूपी से गए हैं बिहार से गए हैं उनको भी उन्होंने कभी पाक्स्तानी नहीं नहीं बोला, महाजर बोलते हैं और वो गवरा के दुखी होके मिरपर वो लाख्ळका छोड़कर के चले गे कराची बगरा और पहुंछ के लंडन में, विंडन में कापस हो गया हैं पर पा उन्होंने अपनी पुनानी ग्रेट गेम के सिलसला अगे बढ़ाने के लिए और उन्होंने क्या किया दस हजार कवाईली पकस्तान आर्मी अमनीशन गाडियां शेह दार किश्मीर के ओपर सिर्नगर मालज़ा हरी सिंग को पकट की दस्कित करवाके उनका इल्हाग करवाना अक्सेशन करवाना दो हजार गुल्बर्ग को के ट्रैक पर भेजे के वो जाके पीर पंजाल कोट वो जो पकड़ना और दो हजार उन्हें टीटवाल की तरह भेजे ताके वो वहां बंडीपुरे तक आके यहां सारे फोज में लेगे यह पाक्स्तान की प्लैन थी जो 21-22 अक्तूबर कि उन्हें सबसेंटाली को उन्हें हमला कर दिया हमें कुछ मालूब नहीं था यह सब लैंड हमारे जनरल स्कार्ट होते थे वो 24 सेप्टमबर को रिटायर होके स्कार्ट लैंड चले गए पर वो फोज हमारी वह पूरे बाड़र आठ सो किलो मीटर पर आठ पल्टने शेहज कि अधार होई थी हमारी वह लगाई वही थी और यह पिताते हैं हमें और मैं भी उसकर वोज में था और उसींगर में था मारा जैरी सिंग के आड़्वाइजर से जनरिल स्कार्ट बोलते थे कि पाक्स्तान हमला नहीं कर सकता इस इस हमेरे की पोजीशन में नहीं है वह क्यो लेकिन ये भी चलाकी थी, वो हमें बताते थे लेकिन उन्हों ने फोड जो इस हमले के लिए चाहिए थी वो जून महिने से ही शुरू करती है था, जैसे ही महाना जारी सिंग जी ने कहा कि हम सोचेंगे और जब उनने कहा बात करेंगे अभी दो-तीन दिन आप अराब करो मौन बेटन को बोला तो जब परसु आप जाएगे तो हम सोच लेंगे तो परसु जब वकत आया तो वो बोल दे मेरा पेट खराब हो गया मिले ही नहीं क्योंकि उनको महलूम था कि वो प्रेशर डालेगा और वो वाहसराय था वाहसराय सब कुछ होता है पर इतनी चलाकी से इतन कि यह संभालना मुश्कल है जो भी रिपोर्टें आ रही थी वो पता लग रहा था जुलाई ने कि शायद पाकिस्तान प्रेशर डालेगा हम उसको संभाल नहीं पाएंगे तो 18 जुलाई को उन्होंने अपने डिप्टी प्रेमिनिस्टर बत्रा को दिली भेजा जुलाई को 15 से पहले नहरुजी के पास के हम एकसेशन त्यार है हमारा एकसेशन कर लो तो उन्हें को है नहीं आप शेख अब्दॉल्ला के बात शेख अब्दॉल्ला तो मुल्जम थे उस वक उन्हें एक रिवोल्ट की हुई थी उनके ओपर चार्ज लगे थे उनका मकदमें चल रहे अब्दॉल्ट है फाटीशिक्स से तो महारा जा उन्हें से बात कैसे गरता है वो गलत बात थी और नहरुजी समझ नहीं सके और इस वस्ते वो एकसेशन पंदरह अगस्त से पहले रुक गया जब इन्होंने देखा शालात खराब हो रहे हैं क्योंकि सारा सामान पाकिस्ताम से आता था खाने पीने का ट्रेन गाड़ी मिट्टी का तेल एवरिफिंग पोस्ट टेलिग्रफ सब पाकिस्ताम से था इंडिया के साथ तो सड़क भी नहीं थी फूल भी नहीं था उदर तो उन्होंने स्टेंड स्टिल एक्रिमेंट कर लिया कि यूंका तूं ऐसे ही चलना पाकिस्ताम तो बन गया नहरु जी फिर नहीं मनने किया हो गया था खैसी ब unanimति हम्रेजास का कि अिर्चंडीय की इस मामलें जम्मौ किस्टमी्ट के बालते के बाले में गलती हूई, कोई बात ठीक नहीं है . जिसका खम्याजा हमें भूबतना पड़ा, पूरे लिई।िय ग अब भी भुकत रहे हैं, चार जंगें लड़ी हैं, फिर भी फैसले नहीं हुए, तो ये बड़ी दुख्की बात है, और उस संतालीमें भी जब ये बलकि पता भी लग गया, कि 20 अगस्त को महां मेजर उनकार सिंग करकट से, बन्नु कोहार्ट ब्रिगेड के ब्रिगेड मेज फिर से उनको एक लफाफा आता है, टाप सीक्रेट बंद, उनने खोला, तो देखा, साइन किया हुआ, जनरल मिसर्वी, जो पाकिस्तान का अंग्रेज कमांडर्ण चीफ था, कि 10 हजार कश्मीर के उपर, 10 हजार जमू के उपर, 20 हजार पाकिस्तानी हमला करेंगे, 22 अक्तूबर को हमला शिर्व होगा, और ये चिठी उनको मिली, 20 अगस्त को, अभी दो महीने, दो दिन पहले ही आडर निकाल दिये, कि जम्मू किश्मीर, 15 अगस्त तक अगर नहीं मिलेगी, तो 22 अक्तूबर हमला करके, जबरदस्ती पूरी रियास्त, पाकिस्तान से मला द जाएगी, और उसकी प्लैनिंग जून संताली में शुरू हो गई थी, उसी के लिए उन्होंने फील्म मार्शल आकन लेकर रखा था, और 6 के 6 कमांडर चीफ अंग्रेज थे, पाकिस्तान में भी 3 अंग्रेज, और इंडिया में भी 3 अंग्रेज, और उनकी ओपर हमने एक औ जिससे क्या हुआ, कि हमारे खत्यार में कुछ नहीं था, अंग्रेज ही हकोमत कर रहे थे, वही हमला भी करवा रहे थे, और वही इदरे से लड़ाई भी लड़वा रहे थे, इस हालत में इस रियास्त को नेरू की सरकार ने छोड़ दिया, मैंने सब देख रहा है मेरे सामन बहुत दुख होता है, और फिर 22 की रात को एक और बदी बदकिस्मती हुई, कि हमारे ब्रिगिडी रहमत उल्ला होते थे, वह पकड़ंगा में रहते थे, और जब हमला हुआ तो वहीं थे, पर उनका बेटा, असलम, कैप्टन असलम, वह फोर जेन के में था, और वही कंग नराहिन सिंग समयाल, उनके नीचे था, वर्ल्ड वार टू में, और जैपनी के खिलाफ, बरमा में लड़ाई में बहुत अच्छा काम किया था, हमारे फोर जेन के बड़ी बहादर बिटालियन थी हमारी, वह मुझाफरबाद ना लगाई थी, वह आधी हिंदू दोगरा थ और वह भी उन्हें पांच मिल्टरी क्रास जीते हुए थे, पहले भी यहीं प्लिटर्म जरवर सेंग के साथ थी, मैं तब बस्तिराम कमान करते थे इनको, वह पिश्टवाड के थे, और बाद में भी, हुसाइन अबालमन में भी इसने बहुत अच्छा काम किया, पाकस्तान पूरा ब्रिगेड खातुम कर दिया हुसाइन अबालमन में, पंजाब में, वह हम पर एक हाइस्ट अवार्ड जो भारत रतरंग के बराबर होता है, शोका चक्रवान, हमारे जवान को मिला, जो निशेरा क्या है, पहला वार्ड, तो वह जब देखा, कलकट ने, वो गबरा गे, उनने टेलफोन किया, ब्रिगेडीर उनका आगे गया हुआ था, पिकट के उपर कहीं बाहर बनू, तो उनने बोला, ऐसा है, तो उनने कहा, कि चुप रहो, अगर तुमने किसी को बताया, तो तुम बापस इंडिया नहीं जा सकोगे, और फौरण आके उसको हाउस रेस्ट कर दिया, किसी तरीकी से ठारा अक्तूबर को, मतलए 20 अगस्त को लेटर देखी थी, उसे ने 16 अक्तूबर को, दो मिने के बाद करीवन, वो अपने दोस्तों की मदद से कहीं हुआई जहाद पर पहुंचा, निकल गया, और अबाला मैं लेंड करके लेट हो रहा था, उसको पता था के हमला हो जाना है बाइस को, जो ठारा हो गई है, चार दिन रह गए है, कहीं ट्रेन पकड़ी, माल गाड़ी में बैठे, दिल्ली पहुंचे, और डिफेंस्ट मिनिस्टर बलदेव सिंग को, और हमारे जो उस पकर बिगेडियर धापर, अक कर तो कोई सकता है नहीं से, उनको बताया कि मैंने देखा है, और अपरेशन आडर आ गया है, कि 22 अक्तूबर को मदफराबाद से सिर्नगर पर हमला हो जाएगा, वो माना ही नहीं कि हो नहीं सकता ऐसा, कुछी नहीं किया, और हमें पता ही है, कि 22 को हमला हो गया, अंदाजा लगाओ, कि क्या हालत थी समारे भलकी, पता भी लग गया, कि हमला हो रहा है, फिर भी कोई action नहीं हुआ, तो अब यहाँ, हम भी सोचते थे कि इतना बड़ा हमला नहीं हो सकता, तो थोड़ी थोड़ी टुगडियों में, कोई कौला में, कहीं, हिधर कहीं, टीटवाल में, जर्की भी 200 किलोमीटर के एरिये में लगी हुई थी, उन रात कॉपला कर दिया और उससे वो था, दुषेरा आने बाला था, और हमारी पल्टनों में क्या होता था, कि दुषेरा एक दिन हिंदू को वो तीन दिन छुट्री दे देते थे, कि दुषेरा बनाओ, और ईद के दिन हिंदू ड्यूटी देते थे, और मुसल्म को छुट्टी दे देते, तो ये दुषेरा 24 को था, और 22 को उनको फरी की को फरी कर दिया, और वो इतना सब बंदबस्त असलम ने किया था, बजी रह्म तुल्ले का बेटा, और वो पार आके हमारे मुसल्म असलम से मिलके, कि आपने इनके वैपन जैसे ही ये एकीष रात को वैपन इनके कोथ में डालके इनकी चाबी गुम कर देना, ताके इनको वैपन नहीं मिले, और फिर जो भी बैरिक में सोय हैं, इनको मार देना, वही हुगा, तुमाम हिंदू बार दिये, 21-22 की रात को, और फिर 22 को सुबा, नराइम सिंग को भी उन्होंने तकरीबन घेर लिया और वो पांच-दस आदमी उनके साथ थे वो दुमेल के पुल के साथ जगह थी जाड़ी बगएरा में कहीं छुपगे और मेसेज कर दिया कि यह हो गया है रात को हमला हो गया है हमारे साथ मारे गये हैं और आगे आप संभालो क्या होगा उसके बाद बात कोई नहीं हुई तो यह 22 की सुबद यह हुआ अब उन्होंने प्रोग्राम उनका यह था प्लैन कि तीन सो गाड़ी उनको मिली हुई थी शे हजार पाकस्तानी ट्राइबल जेन पाकस्तानी उन्होंने दस वजे महां से निकलना था मज़फराबाद से पांच गेंटे का जैद है जैद है रास्ता था तीन वजे तक पैलस में सिर नगर जाके मारे जैरी सिंग जी को पकड़के एक्सेशन के दस के उत्रॉज इसका तो मतलब यह हुआ कि उन्होंने अगर अगर इलाक नहीं किया था एक्सेशन नहीं किया था तो जबरदस्ती रियासर पर गफ़जा इंगरेजों ने करवाया पकिस्तानी यों से यह इंगरेज हमारे साथ कर रहे थे और नेरू जी को पता ही नहीं था हमें भी कुछ पता ही नहीं था इनको बगत फिर भी देखो मारेज हैरी सिंग और उनकी जोगना फॉज जिनके बिगिडिर अजिंदर सिंग टीफ आप मिलिट्री स्टाफ जैनि मिलिटरी कमांडरंड चीफ वही थे तो मारेज हैरी सिंग को यह खबर मिली तो उन्हें भरदी डाली और बोले मैं करकेल मारे जाता हूं मुदिफर भाद देखता हूं क्या हो रहा है क्योंकि वो नहीं सोच्ते हैं जोच भी इंडियां कि नहीं कहा है और in RICHी नामींग को और Government अइंडिया को भी बोलेंगे को पिस मसद भी दीर कोई आड नी मिला कोई कुछ बहुत। मारेज हरी सिंग जी ने अपनी एक जो कंपणी थी उनकी पैलस गाड वो कैप्टन प्रिती सिंग थे उनके कंपणी कमांडर वहां पैलस गाड को वही दे दे वही बच्चे लेके वह सौ लेके चल पड़े रात को रहे उडी में और सौ दस में चले मजबफरबाद को पता करने को कि क्या हो रहा है। जब वह गड़ी पहुंचे तो उन्होंने सामने देखा तीन सो गाड़ी आ रही है। उनमें शेह हजार लोग निकले। पाकिस्तानी पठान, टकड़ राइफल, सारा और फोर्जेंट के हमानी लीड कर रही थ रहता तो उसका सड़क रोजुजी में ते वह राशन जा रहता था रोज राख, एवरी डे, उनकी शैद फैमिली भी गजामी बाग में थी, सिर्नागर में थी, तो जब वह आगे तो प्रगिर जाईंदर सिंग जी ने कहा, साथ आजमी थे कोई, कि आप एक प्रटोन तीस क काड़ी सड़के उपर द्रियाए, जेलम की तरफ दूसरे तीस जवान कैप्टन सुड़दार जुनिचंद के नीचे बाएंवली पहाड़ी पर, और कैप्टन प्रीटी सिंग कमांडर वुड को बोला, जैसे ही गाड़ी आएं, इतना फायर करो कि गाड़ी सड़के उपर ह कुछ गाड़ी बरबाद हो जाएं, रोड़ बराक हो जाएं ताके हमें टाइम मिले और हम हिंदोस्तान पानमी का भी कोशिश करें कि वो जल्दी से जल्दी और किसे नगर को बचाएं, वही हुआ, जैसे ही वो सामने आया तो प्रिसी सिंग जी ने एक और बड़ा काम किया कि एक नाय करपाल सिंग लिया चार पांच सेक्शन ली और अगले बोड़ के पर जा करके जैसे ही पाकस्तानी गाड़ी आई हमला करके पहली गाड़ी चीन ली उनसे और ले आए, जब वो ला रहे थे तो बायां से अपनी प्रटून दायां से दूसरी दूनी चंद की प्र माशेरी हैं अभी पुलीस डीएसपी में रिटायर हुए बाद में वो भी दूनी चंद के साथ बेखे और उनको भूला हुआ था कि फायर करो जब पाकस्तानी मार्किंग की गाड़ी देखी इतना फायर हुआ जो गाड़ी तबाह हो बलकि उसमें चार जवान हमारे भी बा के सफेद बन्यान निकाल के उसके ओपर रैफल के ओपर बताई कि हम अपने हैं तो उनने गाड़ी वहां मारी पहाड के साथ और वो पकार रोड़ ब्लाक बना दिया और खुद निकले एक और उनको माटर का बम लगा ज्यादा सीरिस होगे और वो हस्पतिल भेज दिये गे ये सिच्वेशन प्री रैजिंदर सिंग ने इस तरह से कंट्रोल की कि वो तीन बज़े और उनने मारे घरिसिंग को पकड़ना सा जाकर बाइस को तो पहले दिल उनको तो नहीं आने दिया वो कल्मल डराइंट सिंग के दस आदमी ने और एक MMG प्रटॉन थी मारी उनने रो कि रख लिया और पूरा एक दिन बाइस का उसकी बज़र से तैइस हो सका और तैइस के रोकने से मारजा हरी सिंग जी को भीर साबने सारी ख़बर से नाई वहां मेरे चंद महाजन प्राइम मिनिस्टर थे वो भी सुन रहे थे और उन्होंने फिर उनसे जिल्ली में बोलके जिल्दी से फौज आए पर मौट बेटर ने कहां नहीं कौन कहता है वहां दुश्मन आ गया हाला कि मौट बेटर को सारी ख़बर मिल रही थी उनको मलूब था कि 10,000 आदमी ने हमला किया है और मुदफरबाद में एक दिन बेस्ट हो गया है दूसरे दिन गड़ी में भी ब पटेल के सेकेर्टरी थे स्टेट्स के भी और होंक के भी वो मैनिक्षा जो बाद में फील्ड पार्शल बने जिन्होंने बंगला देश में बदला लिया जाके ये किश्मीर का वो दोनों वाईजास पर आये देखा तो पता लगा हालत कितनी खराब होगी उन्होंने ही मारे हैरी सिंग को बोला कि आप जल्दी जब मूँ चले जाओ नहीं तो ये रात को वो पहुंच जाएंगे तो आपको ये पकड़के दस्तर करो लेंगे हम कैसे पेपर आप से कहां ले जाएंगे तो रात को वो रहे इदर ही बैपी मैनन और मैनिक्षा उन्हें ये इन्शोर किय रात को बारा वज़े तक निकल जाएं और रात को बारा वज़े पच्चीस शाम को निकले हैं और श्वी सुब्स वह वहां जब हो पहुंचे हैं तो ये 26 को गे हैं वापस ये रिपोर्ट सनाने नहरू को मामला बहुत खराब हो चुका है दुश्मन सिंगर पहुंचने वा बेजो तो वो कहता है नहीं जब तक महाराई हरी सिंग दसकत नहीं करेगा मैं नहीं बेजू उनको मलूम था कि कहां पहुंच गया है पाकस्तान आर्मी और वो चाहता था एक दिन और बिल जाए यह मौट बैटन चाहता था अंग्रेज चाहते थे हमको इतना बुद्दू बन तब जाके 27 को वो इंडिन आर्मी आई लेंड करी पर तब तक बिएजिंदर सिंग लड़ रहे थे उड़ी कपल उड़ा दिया उससे दो दिन और बिल गए फिर वहां महुरा की लड़ाई लड़ी महुरा मैं भी किसी बज़ा से जब दुश्मन आ रहा था तो वहीं जो उस अब वहाद में था वह उन्होंने सारा स्टेशन उड़ा दिया खत्म कर दिया बिजली खत्म पूरे में भी उद्सिन नगर था देखा बिजली खत्म हो रही है बस उसके बाद बिजली आई नहीं के लेंगे तो दूसे दिन उन्होंने रामपुर बुनियार में रड़ाई जड़ी पूरा बहुत रुक्सान किया किते हैं एक हजार पाकस्तानी मारे गया और रात को जब निकल रहे थे चबी की रात को दो बज़े उस मुक्त पाकस्तान ने अमबुश कर लिया द्रखत काटके पत्थर सड़कों पर और जो गाड़ी जा रहे थी उड़की उड़की जाने बायां से इतना फायर किया और ड्राइवर बर गे कैजूल्टीज हो गई जख्वी बीच थे वो बर गे पीड़ी जदरी सिंग भी मारे गे वहां पर रख्वी हो गे उनने का मुझे पिस्टल दे दो मैं मुझे मारा जहरी सिंग जी का हुकम था कि यू बी लास्ट मै यह मेरा पिस्टल और वही रहे वह कहीं लास्ट मैं तक लड़ते रहे दो बजे तक उस सड़क पर कोई नहीं बारा बोला को आ सका 27 तरीक सुबा साथ बजे पहली गाड़ी पाकस्तान से बारा बोला पहुंची है यह एफेक्ट बात है दाया बायां से लोग कोई लोकल यह कुछ वो कहीं बारा बोला के पास पहुंच गया लेकर 27 सुबा तक कोई में रोड पर बिगेड़ अजंदर सिंग और डोगरा फोरस दिने किसी को नहीं आने दिया जिसकी बज़ा से किश्वीर बच गया एरपोर्ट बच गया और तब तक वो पोज आने शुरू हो गई अंग्रेजों के हिसाब में था कि शायद उनको बोला था कि लैंड नहीं कर मतलब पाकिसितने के पास हो जाना चाहिए था इसलिए बोला आप उपर से देखना अगर एरपोर्ट दुश्मन पहुंच गया है तो बापस आ जाना यह होकम था नेरु जी का पलदेव सिंग जी का अपनी फोज को मगर वो तो बारभ मुलों से आगे जाने ही नहीं दिया ह हमारी फोजी इस वजा से नौवजी फोज लेड हो गई और सिख पल्टन थी राय कंवन थे वहां पर हमारी कश्मीर सिंग के टोच थे बोर वाइजरुच थे उस वकत मारे जैरी सिंग जी के उन उनको बोला के आप यहां ट्राय मत वेस्ट करो आप सीधे बार मुला चले ज बहादर थे आगे बड़े गोले लगी मारे के तो मगर कश्मीर बच गया इसके बाद फिर भी लड़ाई हुई पर इंडिनामी आगे फिर उन्होंने समाई पर डोगरा फाउज ने पूरी रियासत 26 को इंडिनामी को और पूरे भारत को देदी यह डोगरा जमू के डोगरा की बहादरी का मगर किताबों में कुछ बहुत कम है बच्चों को कुछ महलूब नहीं में लंडन गया वहां लेक्टिर दिया वो बड़े अच्छे बच्चे कावल वो कहते हमें कु कि अन उन्वश्ति में कॉछ्छ नहींकी इसके बादे में जर्मॉर्बर सेंकों थैं मारे गुलाब सिंग कौंत cuk्छ नहीं है मारे लियन विरिसृं कौंत है रभास यह देखो इनके बार नहींस इसमुल को पता म workflow तो मैं समझता हूँ कि यह हमारे मेमूरियल ट्रस्ट जो हैं बहुत काम कर रहे हैं जो हमारी गौर्णमेंट नहीं कर सकी, एजुकेशन रेपार्टमेंट नहीं कर सके, NCRT में कुछ नहीं हुआ, हमारे बोस नहीं किया, अब कबसकाम यह ट्रस्ट है, उमेद है कि हमारी को दिखी नहीं गई, उसको निकालेंगे, तब ही में सब तो इन मेमूरियल ट्रस्ट का भी फाइदा है, मैं आप सब को बहुत बहुत बदाई देता हूँ, और आशा करता हूँ कि यह ट्रस्ट आगे बढ़ें, और हमारी कहानियां लोगों तक पहुंचाएं, बहुत । कि अालोगों एक और हमुच्चाएं, व्वेक्र बढ़ें, व्च्चाएं अबच्चाएं, व्चाएं, झालोगों, प्रिछिएजिसाओ, बहुत एस्लिएंग, ह।